Hey guys, welcome back Foodie Crush. Foodie Crush आया है अपने एक और Recipe के साथ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Matar paneer Restaurant style में, वो भी घर पे। तो आइए फटाफट से Recipe देखते हैं। यहाँ पे हमने oil गर्म कर लिया है, उसमें हमने डाल दिए है Payaz और उसे हल्का सा सौटे करेंगे। फिर हमने डाल दिया ginger garlic paste. Ginger garlic paste डाल करके हमें सौटे करना है। फिर हमने कटे हुए Tamatar डाल दिए और हल्का सा सौटे करने के बाद इसे हम इसमें हल्का सा नमक डाल दिया और इसे एक प्लेट में निकाल लिया और मिक्सर जार की मदद से इसका एक गाढ़ा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसमें छोटी इलायची और लौंग डाल के साथ में पीस लेना है। तो ये देखिए हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। अब इसी पैन में हमने oil फिर से गर्म कर लिया है और थोड़ा सा Payaz इस तरह से बारीक कटा हुआ डाल के हल्का सा फ्राई करेंगे। फिर इसमें हमने डाल दी Haldi powder, laalmirch powder, Dhaniya powder और डाल करके अच्छे से सौटे कर लेंगे। तो ये देखिए अब इसमें हम अपने पेस्ट को जो हमने प्यूरी तैयार करके रखी थी उसको इसमें ऐड कर दिया और अच्छी तरह से इसे भून लेंगे। हल्का सा पानी ऐड कर देना है और इसे अच्छी तरह से भून लेना है। ये देखिए इस तरह से ढक के हमने पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया है। अब ये देखिए हमारा मसाला तैयार हो चुका है। ये देखिए इसके चारों ओर से oil भी आ चुका है, तो हमारा मसाला भुना चुका है। तो यहाँ पे अब हम थोड़ा सा ये देखिए मसाले का कलर, तो यहाँ हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो हमने पानी ऐड कर दिया। अब हमने Boil की हुई Matar रखा है उसे इसमें ऐड कर दिया। मैंने Matar को पहले से Boil कर लिया था। अब यहाँ हमने नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला और कसूरी मेथी ऐड किया। ये देखिए अभी ग्रेवी तैयार नहीं हुई है। अब हमारी ग्रेवी रेडी है। हमने पनीर को हल्का सा फ्राई कर लिया है घी या बटर में और उसके बाद हमने ये पनीर को इसमें ऐड कर दिया। तो ये देखिए ये Matar paneer हमने रख दिया है। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक कर छोड़ देंगे। उसके बाद हमारी पनीर रेडी हो चुकी है। ये देखिए ये हमारी पनीर Matar paneer जो है एकदम रेडी हो चुकी है, रेडी टू ईट है। तो इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे बटर नान, रोटी, चपाती किसी के साथ भी। तो ये देखिए यमी यमी सी Matar paneer की Recipe आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ मेरे यूट्यूब चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, Share कीजिए। Bye bye.